हेलो एवरीवन, कैसे हो सब आप लोग? तो अभी सफ़र की तैयारी ख़त्म नहीं हुई है तो मैंने आज बनाया खजूर के लड्डू, वो भी बिना चीनी, बिना गुड़ के और बिना चाशनी के, वो जो दस मिनट में बन जाते हैं और वो सफ़र में बहुत अच्छे लगते हैं। और फिर मैंने बनाई है जो मेरी सब्ज़ी बच गई थी सारी, मैंने MIX VEG बना दी है, जो बहुत टेस्टी बनी थी, बहुत अच्छी बनी थी। एक मूली गाजर जो भी सब हमारी बची थी एक एक करके थोड़ा थोड़ा मैंने सब बना लिया है और सब्ज़ी भी ख़त्म करनी है, तभी जाएँगे उसके बाद। फिर उसके बाद अभी हो जाता है मॉर्निंग का टाइम, तो मैं मॉर्निंग में सुबह सुबह बच्चों के लिए ये कुछ क्रिस्पी क्रिस्पी तल के दे रही हूँ ताकि टिफ़िन में अच्छा लगता है। दो डिब्बे ले जाता है ध्रुव, तो एक डिब्बे में ये रख देती हूँ। उसके बाद मैंने बना दी है पापड़ भी थोड़े से, पापड़ बहुत टेस्टी लगते हैं बच्चों को, तो मैंने इतने सारे सुबह सुबह ही तल दिए हैं ये, और उनको बहुत अच्छा लगता है कभी कभी, क्योंकि सुबह अभी सब्जियाँ सब ख़त्म करनी है। और मैंने पूड़ी का आटा बना लिया है, थोड़ा सा आटा बना लिया है पूड़ी के लिए, सारे मसाले डाल दिए, अजवाइन डाल दी है और थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी डाल दिया है। सर्दियों में थोड़ी हल्दी खिलानी चाहिए बच्चों को, और येलो येलो पूड़ी बहुत अच्छी लगती है, मसाले वाली येलो पूड़ी। तो ये खस्ता एकदम पूड़ी बन गई है, थोड़ा मोइन डाल दिया है और टिफ़िन में जा रही है पूड़ी। बच्चों को जब सब्जी कुछ पसंद ना आए तो इस तरह पूड़ी बना के दे दें। और थोड़े थोड़े क्रिस्पी मैंने पापड़ और सब तल दिए हैं जो उनके फेवरेट हैं, सब पूड़ियाँ बना दी हैं खूब सारी। हमारे घर में पूड़ी वगैरह बहुत बनती हैं तो ज़्यादा ही बनती हैं, और टिफ़िन में बनती हैं तो भी ऐसे बन रही है जैसे लंच के लिए बन रही हो। तो मैंने ध्रुव के टिफ़िन में रख दी हैं, कोई भी फॉइल पेपर नहीं लगाती हूँ मैं, क्योंकि बच्चों को हेल्थ के लिए अच्छे नहीं रहते हैं वो। और मैंने ये भर दी है एक डिब्बे में अलग से, वो सेकंड टाइम का होगा। और उसके बाद चाय बन गई है तो मैं दो बिस्किट के साथ ले लेती हूँ अपनी चाय। और हमारी मॉर्निंग की शुरुआत ऐसे होती है बच्चों के साथ, उसके बाद अपना काम हो जाता है शुरू। नहाने के बाद बेडशीट वगैरह मैंने चेंज कर दी है और उसके बाद ही हम अपने बेड वेड सब फिट करके बेडशीट, ताकि आके ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़े। और सब एकदम मैं फिट करके जाती हूँ और आके मुझे लगता ही नहीं है कि वैसे थकान हो रही है, आके सिर्फ घर पूरा साफ़ रहता है, जमा जमाया रहता है, कुछ मेहनत नहीं करनी पड़ती। तो हमारे मैंने बेडशीट वगैरह एकदम सही अच्छे से बेड वगैरह अच्छे से कर दिए हैं। तो अभी मेरा बस घी बनाना रह गया है, मलाई, और फिर वो भी हम एकदम कर लेंगे। और उसके बाद जो बच्चों का टिफ एक दिन स्कूल लौट जाएँगे। अभी कर लेते हैं MIX VEG की तैयारी। तो मैंने सारी सब्ज़ी काट ली हैं, वो दिखाई नहीं थी, और अब तक कर कर लेते हैं हम सब्ज़ी की तैयारी। तो मैंने जीरा डाल दिया, हींग डाल दिया और सारी सब्ज़ी काट ली। मेरे पास टिंडे हैं, मूली है, गाजर है, मूली भी मैंने मिक्स कर दी है, और शिमला मिर्च एक बची थी, आलू सब मैंने थोड़ा थोड़ा एक एक करके एक मूली, एक गाजर, टिंडे बचे थे दो तीन, वो सब मैंने मिक्स कर दिए। बहुत अच्छी सब्ज़ी बनी थी। मूली तो सर्दियों में सब्जियों में डाल के खाए और पत्ता गोभी बची थी क्योंकि पत्ता गोभी अक्सर बच्चों का कुछ ना कुछ बनता रहता है, चाइनीज़ वगैरह तो पत्ता गोभी और शिमला मिर्च तो मुझे रखनी ही पड़ती है। तो हमारी मिक्स में वेज थोड़ी सी मैंने सब सब्ज़ी मिक्स करने के बाद मटर डाल दी ऊपर से, मटर बहुत जल्दी हो जाती है। और टमाटर जब हमारी सब्ज़ी आधी पक जाती है उसके बाद मैंने टमाटर डाले हैं, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और हमारी MIX VEG बहुत टेस्टी बनी थी, कलर भी बहुत अच्छा आया था। और सबको इस तरह खाई जाती है। इसमें मूली थी, पता ही नहीं चला था बच्चों को कि मूली भी डाली है इसमें। और टिंडे भी थी, लौकी का काम कर गए थे टिंडे, क्योंकि लौकी नहीं थी तो मैंने टिंडे डाल दिए। सब मिक्स करना था और ख़त्म करना था, बस मुझे यही था कि मैं सारी सब्ज़ी मिक्स कर दूँ और ख़त्म कर दूँ, फिर आके हम फ्रेश लेके आएँगे। और उसके बाद मैंने बनाए हैं खजूर के लड्डू। खाना बनाने के बाद मैंने खजूर के लड्डू की तैयारी कर दी। तो मैंने अखरोट भी ले लिए थे, मैंने पिस्ता ले लिए हैं और बादाम ले लिए कुछ जो मेरे पास थे वो मैंने ले लिए और काजू भी ले लिए। काजू थोड़ा ज़्यादा ले लिया था मैंने। और ये हमारा नारियल है, थोड़ा सा मैंने नारियल भी ले लिया है और ये फटाफट बन जाते हैं और सफ़र में हमें मीठे का खाने का मन होता है तो हम यही लड्डू खाते हैं और बहुत टेस्टी भी लगता है। थोड़ा सा ले लिया घी, एक चम्मच छोटा वाला एक घी लिया है मैंने और सारे ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल दिए हैं। अब इनको थोड़ा सा हल्का सा सौटे जैसा कर लेंगे और ये घी में, इसी घी में अपने भुन जाएँगे अच्छे से। और मैंने काजू भी डाल दिए हैं, सब रोस्ट हो जाएँगे और अच्छा लगेगा। इसके बाद थोड़ा कुरकुरा टेस्ट आएगा इससे लड्डू में हमारे। और लड्डू सफ़र में ये ले जाए, बाकी बेकार की चीज़ें तो सब सफ़र में नुकसान करती हैं, इसलिए ये सब चीज़ ले जाए तो बहुत अच्छा लगता है। और सर्दी में तो हमें ये खाना ही चाहिए। और थोड़ा सा डाल दिया है मैंने नारियल, ग्रेटेड नारियल है ये मैंने इसमें डाल दिया है और बहुत अच्छा लगता है इसका टेस्ट। और ये भी साथ में भुन ही जाएगा एक मिनट के लिए। मैंने थोड़ी देर भी भून लिया और निकाल लिया है सब बाहर कढ़ाई से। फिर मैंने घी डाला है एक चम्मच ही और फिर मैंने अपने सारे खजूर डाल दिए। ये सीडलेस खजूर थे और एक दो इसमें खजूर में गुठली भी थी जो मैंने वो निकाल दी है, नहीं तो हमें पता नहीं चलता है और हमारे खजूर में गुठली आती है, इसलिए मैं पहले ही निकाल देख कर निकाल लेनी चाहिए। और हमारे लड्डू इस तरह मैं तैयार करूँगी और बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं। इंजॉय करते जाते हैं हम पूरे सफ़र में खाने के लिए, क्योंकि ये लंबा सफ़र है तो घर से खाना तो लेके ही जाना पड़ता है। और मैंने खजूर मिक्सी में थोड़ा पीस लिया है और उसके बाद मैंने सारे ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल दिए हैं। तो ऐसे करके हमारे बहुत सारे लड्डू बन चुके थे इसी से। और ये टेस्टी भी बहुत अच्छे लगते हैं, ना चीनी की ज़रूरत पड़ती है, ना चाशनी की ज़रूरत पड़ती पड़ती है, ना गुड़ की ज़रूरत पड़ती है। इसकी ओरिजिनल मिठास ही बहुत अच्छी लगती है, NATURALतरीके की मिठास होती है जो बहुत अच्छी लगती है। हमें ऐसा ही तरीका खाना चाहिए और इससे बच्चों को खाने की भी आदत हो जाती है। तो इस तरह तो मेरे लड्डू बन गए हैं गोल गोल, बहुत टेस्टी लगे थे और खाने में भी अच्छे लगते हैं, सर्दी भी नहीं लगती है और सफ़र भी आराम से कट जाता है इंजॉय करते करते। तो हमारे लड्डू बन चुके हैं बहुत सारे, तो ये इनफ हो जाते हैं हमारे लिए। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching और इन्जॉय करें, ऐसे ही देखते रहें।